हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel success real notes में। फ्रेंड्स, आज हम जो है राजस्व लेखपाल का जो हिंदी का सेट है उसके 25 प्रश्नों को हल करने वाले हैं एज ए मॉक टेस्ट के रूप में। और आप इसमें अपना मिलान करिए कि हमारे 25 में से कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। और यह टेस्ट फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा है, सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड हैं और अच्छे लेवल के हैं जो पूछे जाते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हमारे चैनल पर जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम हैं उन सभी की तैयारी हंड्रेड परसेंट सफलता की गारंटी के साथ कराई जाती है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, सामान्य हिंदी का हमारा पहला क्वेश्चन है, पूछा गया है कि किस शब्द में करण तत्पुरुष समास नहीं है? मनमाना, ईश्वर दत्त, तुलसीकृत, पदच्युत। तो फ्रेंड्स जो है पदच्युत, पद पदच्युत में करण तत्पुरुष समास नहीं है, या जो है अपादान तत्पुरुष है, क्योंकि यहाँ पर फ्रेंड्स पदच्युत, पद से अलग होना, तो ये अपादान में आ जाता है। तो इसका हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर ऑप्शन जो है यहाँ पर हमारा डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूछा गया है हमारा कि थोक का पर्यायवाची शब्द नहीं, शब्द है, सॉरी। आप यहाँ पर फ्रेंड्स वीडियो को रोक करके अपने आंसर टिक कर सकते हैं और फिर बाद में राइट आंसर देख सकते हैं। तो थोक का पर्यायवाची शब्द परचून, ऑप्शन दिए गए हमारे परचून, थाक, थोया, पर्यायिक। तो फ्रेंड्स थोक का पर्यायवाची जो है थाक होता है, तो राइट आंसर यहाँ पर हमारा बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर पादप का पर्यायवाची शब्द चुने। ऑप्शन है हमारे खाद, पौधा, पशु, इनमें से कोई नहीं। तो पादप का पर्यायवाची फ्रेंड्स पौधा होता है, राइट आंसर हमारा बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई का बहुवचन, मोस्ट इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स है। भाई भाई, भाइयाँ, भाइयों, इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स इसका जो है हमारा राइट आंसर भाई का बहुवचन भाइयों हो जाएगा, ऑप्शन हमारा सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा नेता का स्त्रीलिंग क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट, पिछली बार राजस्व लेखपाल के पेपर में पूछा गया था। नेता का स्त्रीलिंग, एक स्त्रीलिंग पुल्लिंग में से एक क्वेश्चन फ्रेंड्स जरूर पूछा जाएगा। मैं आपको सारे हिंदी के टॉपिक जो शॉर्ट ट्रिक के साथ उपलब्ध कराने वाला हूं थोड़े ही दिनों में, आप हमारे चैनल पर बने रहिए। नेता का स्त्रीलिंग जो है फ्रेंड्स नेत्री होता है, तो इसका हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पुनर्जन्म का संधि विच्छेद क्या होगा? तो फ्रेंड्स इसका जो है संधि विच्छेद पुनः प्लस जन्म, राइट आंसर हमारा यहाँ पर सी सही हो जाएगा। और इसमें हमारी कौन सी संधि हो जाएगी? विसर्ग संधि हो जाएगी हमारी।
नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, यहाँ पर यहाँ पर हमें त्रुटिपूर्ण अंश का चयन करना है, मतलब किस भाग में त्रुटि है। ए बी सी डी तीन पार्ट दिए होंगे और आपको दो क्वेश्चन जो है अशुद्ध वाक्य से, शुद्ध और अशुद्ध वाक्य से देखने के लिए पेपर में ज़रूर मिलेंगे और या फ्री के बिल्कुल नंबर हैं। आप क्वेश्चन को पढ़ेंगे आपको बाकायदा समझ में आ जाएगा कि इसमें कोई त्रुटि है या नहीं है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जैसे हम पढ़ते हैं, समय के सदुपयोग के द्वारा, समय के सदुपयोग के द्वारा मनुष्य क्या है, देवता बन जाता है। तो यह जो है हमारा यहाँ पर किस प्रकार का वाक्य है, क्या इसमें कोई त्रुटि नहीं है? ऑप्शन, ऑप्शन जो है यहाँ पर हमारा डी, इसमें कोई त्रुटि नहीं है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो है कोई भी त्रुटि नहीं है, क्योंकि समय के सदुपयोग के द्वारा मनुष्य देवता बन जाता है, बिल्कुल सही बात है। तो राइट आंसर हमारा यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, डी सही हो जाएगा, इसमें कोई त्रुटि नहीं है। और यह फ्रेंड्स जो विलोम शब्द है बहुत ही पूछा जाता है, चिरंतन का विलोम शब्द क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, अंत आदि निरंतन नश्वर। तो फ्रेंड्स चिरंतन का विलोम शब्द के नश्वर होता है, राइट आंसर हमारे यहाँ पर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेरा आज खाने का मन नहीं होती। आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, जैसे ही आप अशुद्ध वाक्य को पढ़ेंगे तुरंत आप जो है उसको व्याकरण की दृष्टि से एक बार नियमों से देख लीजिए, आपको अशुद्ध वाक्य तुरंत पता चल जाएगा कि कहाँ पर गलती है। मेरा आज खाने का मन नहीं होती, मन नहीं होता है, मेरा आज खाने का मन नहीं होती, तो किस वाक्य में फ्रेंड्स त्रुटि है? यहाँ पर मन नहीं होती में त्रुटि है। राइट आंसर यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जो पहले कभी ना सुना गया हो के लिए एक शब्द है, अक्षम्य, असीम, अक्षय, अश्रुत पूर्व। तो फ्रेंड्स जो पहले कभी ना सुना गया हो उसे अश्रुत पूर्व कहते हैं। राइट आंसर यहाँ पर हमारा डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर, जिस समास में दोनों ही पद प्रधान हो, मोस्ट इंपॉर्टेंट, या कई बार परिभाषा पूछी जाती है, जिस समास में फ्रेंड्स दोनों ही प्रधान हो जाएं, आपको इसकी मैं ट्रिक बताता हूं, दोनों तरफ मतलब बरा अपोजिट या बराबर बराबर, तो वो कौन सा समास हो जाएगा, द्वंद्व समास हमारा। राइट आंसर यहाँ पर हमारा बी सही हो जाएगा। जैसे रात दिन, चाल ढाल, ठीक है, तो ये हमारे किस प्रकार के समास हैं, द्वंद्व समास हैं। और यहाँ पर स्त्री के पर्यायवाची, एक पर्यायवाची फ्रेंड्स बहुत ही पूछा जाता है, स्त्री का पर्यायवाची, तो यहाँ पर हमें स्त्री के पर्यायवाची देखने हैं। यहाँ पर ऑप्शन दिया है हमारा त्रिया, वनिता, नारी, और नेक्स्ट ऑप्शन, पहला ही ऑप्शन हमारा फ्रेंड्स सही है। स्त्री के जो सारे पर्यायवाची हैं, त्रिया, वनिता, नारी। आपको पर्यायवाची भी अच्छे तरीके से याद करने हैं फ्रेंड्स। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पर्यायवाची हैं वो हमारे चैनल पर आपको जो है जल्द ही उपलब्ध करा दिए जाएंगे। आप हमारे चैनल पर इसी तरीके से बने रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शब्द का संधि विच्छेद गलत है? प्रतीक्षा, प्रति प्लस इच्छा यहाँ पर लिखा है। फ्रेंड्स होता क्या है, प्रति प्लस इच्छा यहाँ पर बड़ी ही होनी चाहिए थी, लेकिन यहाँ पर क्या है, छोटी ही। तो हमारा पहला ही गलत है। राइट आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा, पहला ही सही हो जाएगा कि यह प्रतीक्षा का संधि विच्छेद गलत है। बाकी मधु प्लस अरि का सही संधि विच्छेद है, अथेष्ट यथा प्लस इष्ट, पावक पो प्लस अक, बिल्कुल सही, सारे सभी सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा मुहावरे का। फ्रेंड्स यहाँ पर हमारे मुहावरे दिए गए हैं, करवटें बदलना, कोल्हू का बेल, हवा लगना, ठोकरें खाना। तो फ्रेंड्स करवटें करवटें बदलना मुहावरे का यहाँ पर अर्थ पूछा गया है, तो इसका हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा, पहले का बड़ी ई होगा, मतलब करवटें बदलना, बेचैनी के कारण ना सो पाना। और कोल्हू का बेल दूसरा ऑप्शन छोटा ही हो जाएगा, लगातार काम में लगे रहना। हवा लगना, हवा ले, हवा लगना का जो है संगत का असर होना आ हो जाएगा, ठोकरे खाना, धक्के खाना। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर कौन सा हो जाएगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। फ्रेंड्स एक मुहावरा भी जरूर आएगा और मुहावरा जो है बहुत ज़्यादा कठिन नहीं पूछा जाता है, बस आपको उसके सेंस को देखना है, वो उसके अंदर अर्थ क्या छिपा हुआ है, आपको इस तरीके से पहचानना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर फिर हमारा शुद्ध वाक्य का चयन करना है। मैं, मैंने, यहाँ पर देख रहे हैं फ्रेंड्स, मैंने अलग-अलग लिखा हुआ है, ये तो पहले ही गलत हो गया, आपको गलत वाले आंसर काट देने हैं। मैं अनेक पुस्तकें लिखी, यह भी हमारा गलत हो गया। मैंने अनेक पुस्तकें लिखी, बिल्कुल हमारा राइट आंसर ऑप्शन सी सही हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर, जिनका संबंध अध्यात्म से है के लिए एक शब्द क्या होगा? तो फ्रेंड्स उसके लिए जो है यहाँ पर एक शब्द हो जाएगा आध्यात्मिक, राइट आंसर हमारा ए सही हो जाएगा। और यहाँ पर जो है फ्रेंड्स वर्ण विच्छेद को शुद्ध वर्तनी में लिखना है, यहाँ पर जो है इसका सही शुद्ध वर्तनी जो है यहाँ पर हो जाएगी आर्यावर्त। आप इसे वर्ण विच्छेद करके देख लिए, आर्यावर्त बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रोध रूपी अग्नि, क्रोधाग्नि, यह कौन सा समास है? क्रोधाग्नि कर्मधारय समास, द्वंद्व समास, अव्ययीभाव समास, बहुव्रीहि समास। तो फ्रेंड्स यह जो है कर्मधारय समास है। क्रोध, क्रोधाग्नि, क्रोध रूपी अग्नि।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर फ्रेंड्स हमारा जो है पैराग्राफ दिया गया है, उसके आंसर देने हैं। और आपको मैं एक और बात बता दूं, पैराग्राफ जो है हल करने का सबसे आसान तरीका और सटीक तरीका कि आप पहले कभी भी पैराग्राफ ना पढ़ें, पहले आप उसके क्वेश्चन को पढ़ें और उसके चार आंसर को पढ़ें, फिर उसका जो है वहाँ पर उत्तर दें। जैसे खेलों में निर्धन राष्ट्र भी हमसे आगे निकल गए हैं क्योंकि वहाँ हैं क्या आपसी गुटबंदी, खिलाड़ियों की उपेक्षा, दोषपूर्ण नीतियाँ, खेलों को राष्ट्र सम्मान। अब देखिए यहाँ पर, अब हम देखते हैं इसमें पैसेज में कहाँ पर दिया गया है। भारत ने स्वाधीनता प्राप्त करने के बाद अनेक क्षेत्रों में महत्वपूर्ण उपलब्धियाँ हासिल की। जब हम स्वतंत्र हुए तो उस समय हमारी स्थिति अच्छी नहीं थी। सरकारी प्रयासों से काफ़ी सुधार हुआ, परंतु अभी भी एक क्षेत्र ऐसा है जिसमें हम अभी तक कुछ विशेष नहीं कर पाए हैं, वह क्षेत्र है खेलों का। इस इससे बड़ी विडंबना और क्या हो सकती है कि वर्षों से हम ओलंपिक में कोई भी स्वर्ण पदक नहीं जीत पाई हैं और दुनिया के छोटे-छोटे अविकसित निर्धन राष्ट्रों के लिए प्रतिभागी भी खेलकूद के क्षेत्र में हमसे आगे निकल गए हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख रहे हैं कि खेल की यहाँ पर खेल को सम्मान देने की बात की गई है, तो आप यहाँ पर ऑप्शन गलत ऑप्शन करके काट सकते हैं। जैसे कि ऑप्शन दिया गया है हमारा यहाँ पर कि आपसी गुटबंदी, निर्धन राष्ट्र आगे कैसे निकल गए हैं, आपसी गुटबंदी के कारण नहीं, खिलाड़ियों की उपेक्षा करके तो बिल्कुल भी नहीं निकले, दोषपूर्ण नीतियों से नहीं, खेलों को राष्ट्र सम्मान देकर आगे निकले हैं, उनके लिए सर्वोच्च प्राथमिकता बनी है। और राइट आंसर हमारा डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक हो सकता है। फ्रेंड्स शीर्षक जो पहचानने का सबसे अच्छा तरीका होता है, या तो ऊपर की चार लाइन में शीर्षक होगा या तो नीचे की चार लाइन में शीर्षक आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर शीर्षक की बात की, स्वतंत्रता प्राप्ति, खेलों का गिरता स्तर, ओलंपिक पदक, राष्ट्रीय प्रतियोगिताएं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इसका जो है शीर्षक हमारा क्या हो जाएगा, खेल के प्रति पूरे बताया गया है, तो खेलों का गिरता स्तर। नेक्स्ट है, खेलों के गिरते स्तर का कारण नहीं है, दोषपूर्ण नीतियाँ कारण है, खेल के संघों की गुटबाजी, सुविधाओं का अभाव, तो फ्रेंड्स और खेलों के लिए राष्ट्रीय सम्मान। तो फ्रेंड्स इसका जो है राइट आंसर, ये खेलों के गिरने का स्तर कौन सा कारण नहीं है। तो अभी हम पढ़ चुक-, पढ़ चुके हैं, ये सारे कारण हैं खेलों के गिरने का, लेकिन खेलों के लिए राष्ट्रीय सम्मान, यह कारण खेलों के गिरने का नहीं है। राइट आंसर हमारा यहाँ पर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, खेलों पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है कब? खिलाड़ियों को सुविधा देने से, अभ्यास करने से, आपसी गुटबंदी से और खिलाड़ियों को सम्मान देने से। तो फ्रेंड्स इसका जो है हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? आपसी गुटबंदी से नकारात्मक जो है यहाँ पर प्रभाव पड़ता है। ऑप्शन सी हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर, गद्यांश के अनुसार राष्ट्र की उपलब्धियों में नहीं है शिक्षा, स्वास्थ्य, खेल, कृषि। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो है खेल के बारे में पूरा बताया ही गया है, ठीक है, और उससे संबंधित यहाँ पर पूछा गया है कि राष्ट्र की उपलब्धियों में नहीं है, क्या नहीं है, यह हमें यहाँ पर बताना है। शिक्षा भी है, स्वास्थ्य भी है, कृषि भी है, लेकिन खेल को यहाँ पर हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा अभी स्थान सर्वोच्च प्राथमिकता नहीं दी गई है इस गद्यांश के माध्यम से। और फ्रेंड्स हमारे लास्ट क्वेश्चन बच्चे हैं, गोधूम पिछली बार पूछा गया था, क्या है? देशज विदेशज तद्भव तत्सम। तो फ्रेंड्स गोधूम एक तत्सम शब्द है, राइट आंसर हमारा सी सही हो जाएगा। और तद्भव तत्सम का सही जो है युग्म क्या है? यहाँ पर तद्भव तत्सम का सही युग्म पूछा जा रहा है। तो फ्रेंड्स जो है महूक महुआ गलत है, अक्षबाट अखाड़ा बिल्कुल सही है। अक्षबाट जो हमारा तत्सम है और तद्भव हमारा अखाड़ा है। राइट आंसर यहाँ पर हमारा बी सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स या थे राजस्व लेखपाल के हिंदी के 25 प्रश्न, और आप सभी लोग अपना स्कोर ज़रूर बताएँ कमेंट बॉक्स में लिखकर कि 25 में से कितने प्राप्त किए हैं। अगर आपके इसमें 25 में से 22 से 23 नंबर आ रहे हैं तो फ्रेंड्स आपकी हिंदी की तैयारी बहुत ही अच्छी है और आप इसी प्रकार से हिंदी को अच्छे से करते रहिए। और हमारे चैनल पर आपको जो है मैथ के जो सीधे पेपर में क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं उन्हीं के शॉर्ट ट्रिक के साथ आपको वीडियो भी उपलब्ध कराए जाएंगे। और अगर चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। हमारे चैनल पर इसी प्रकार सभी विषयों की टेस्ट सीरीज आपको उपलब्ध करवाई जाएगी फ्री ऑफ कॉस्ट में। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।